अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सभी? तो उम्मीद करते हैं आप सभी सेहतमंद और खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं CTET, जो आपका 2021 में जनवरी में होने वाला है, उससे मुतालिक है ये। इसमें आज हम बात करेंगे इबारत के ऊपर, पैसेज के ऊपर, यानी इसमें एक नज़्म है और एक नसर है, ठीक है। ये लैंग्वेज फर्स्ट है। अगर लैंग्वेज फर्स्ट आप सिलेक्ट करते हैं तो आपको नज़्म नसर दो सॉल्व करने पड़ेंगे इस तरह से एक एक करके। और अगर आप लैंग्वेज सेकंड चूज़ करते हैं तो आपको दो नसर का पैसेज आपको मिलेगा, ठीक है। और इस पर पंद्रह सवाल मुश्तमिल रहते हैं। और अभी हम आपको सॉल्व करके दिखाएंगे किस तरह से इसको सॉल्व करना है। या पहले आप क्वेश्चन को पढ़ लें, उसके बाद आप सॉल्व करें नज़्म को, या फिर पहले नज़्म पढ़ लें उसके बाद सॉल्व करें क्वेश्चन को, ठीक है। फिर इसके जो सॉल्व कर लेंगे, फिर इसके बाद हम बात करेंगे पैसेज को, किस तरीके से इबारत को हम सॉल्व करेंगे, उसको क्या ट्रिक है। हम आपको तरीका बताएंगे कि इबारत को, पैसेज को कैसे सॉल्व करते हैं ताकि आपको आसानी हो इम्तिहानात में, ठीक है। मैं उनसे मैं उनसे कहना चाहूँगा जो फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो देख रहे हैं वो उसे लाइक कर दें और इसे अपने दोस्तों में शेयर करें। और जिन्होंने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है वो चैनल को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए शुरू करते हैं, चलिए नज़्म को पढ़ते हैं। ओके, नज़्म दी, दी गई है। खुदकुशी कोई ऐसी बात न थी, तेरे गम का ख्याल आता है, तेरे नाम के सिवा है कौन जो मुसीबत में काम आता है। बुझ गए सब चिराग दिल तो है, एक चिराग अब भी झिलमिलाता है। खून हो सौ दिलों का तब जाकर एक गुल पर निखार आता है। खुशनसीबी भी आड़े ना आ सके, एक ऐसा भी वक्त आता है। मैं मेरे मरने पे गम न कर इतना, आदमी जल्द भूल जाता है। ठीक है, ये आपकी नज़्म हो गई। अब चलते हैं क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, मुसीबत में कौन काम आता है। तो देखिए यहाँ पे ये दिया गया है तेरे नाम के सिवा। ओके, ये देखिए तेरे नाम के सिवा, हाँ, ये मुसीबत में कौन काम आता है, तेरे नाम के सिवा। तो ये आपका जवाब हो जाएगा। ये देखिए ऑप्शन टू, ठीक, ऑप्शन टू आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन टू तेरे नाम के सिवा। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल हमारा कह रहा है गुल पर कब निखार आता है। ठीक है, गुल पर कब निखार आता है, ये देखिए ये क्वेश्चन पूछ रहा है, गुल पर कब निखार आता है, तो खून हो सौ दिलों का तब जाकर। ठीक है, तो इसमें देखिए ये दिया गया है, देखिए दिया गया है दिलों का खून, तीसरा ऑप्शन, दिलों का खून करने से क्या गुल पर निखार आता है, आपका गुल पर निखार आता है। ये हो गया आपका। अगला सवाल क्या कह रहा है, मेरे मरने पर गम न कर, क्योंकि मेरे मरने पर गम न कर, देखिए ये दिया मेरे मरने पर गम न कर, आदमी जल्द भूल जाता है, मेरे मरने पर गम न कर तो आदमी जल्द भूल जाता है। ये आपका चौथा जो सवाल आपका देखिए सही हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से देखिए आप नज़्म को सॉल्व कर सकते हैं। अगला सवाल क्या है, तेरे गम का ख्याल आता है वरना। ठीक है, तेरे गम का ख्याल आता है वरना, देखिए चलिए नज़्म की तरफ चलते हैं। नज़्म में आप देख लीजिए, ये देखिए, तेरे गम का ख्याल आता है, हाँ, या जवाब दीजिए, खुदकुशी कोई ऐसी बात ना थी। हम्म, देखिए ऑप्शन ऑप्शन में दिया गया है, देखिए तेरे गम का ख्याल आता है, खुदकुशी कोई ऐसी खुदकुशी कोई बात ना थी, ये आपका जवाब हो गया। ठीक है, नज़्म को आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन पढ़ के उसके बाद नज़्म ढूंढ लीजिए, या फिर आप नज़्म पढ़िए, इसके बाद क्या करिए, सॉल्व करिए आप। ये हो गया। अब आगे चलते हैं, आगे क्या क्वेश्चन कह रहा है, बुझ गए सब चिराग डैश, यानी यहाँ पे जगह खाली कर दी गई है, जेल में दिए गए लफ्ज़ों में से कुछ लफ्ज़ चुनकर आपको लिखना है इसमें से, यानी दिल तो है, गम तो है, दिया तो है और शमा तो है। तो इसमें जो सही जवाब आपका हो जाएगा दिल तो है। हाँ, बुझ गए सब चिराग दिल तो है। देखिए चल के इसमें पैसेज में एक बार दिखा देते हैं आपको। देखिए ये दिया गया है, ये देखिए बुझ गए, देखिए बुझ गए सब चिराग दिल तो है, यानी आगे के डैश कर दिया, यानी फिल इन द ब्लैंक्स। ठीक है, तो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, बुझ गए सब चिराग दिल तो है, दिल तो है आपका सही हो गया, ये आपका सही हो गया आपका जैसे। हाँ ठीक, अगले सवाल चलते हैं। जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस पेश करता है इसे क्या कहते हैं? तो ये देखिए अलग से सवाल पूछा गया है, ये नज़्म में नहीं दिया गया है। ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको मक्ता कहते हैं। ठीक है, क्या कह रहा है, जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसे मक्ता कहते हैं। ये आपका जवाब हो गया। अगला सवाल क्या है, Gazal के माने क्या है? तो ये भी आपको ऐसे जवाब देना है, ये नज़्म में नहीं दिया गया। तो Gazal के माने होता है, ये आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, औरतों से बातें करना। ओके, अब आगे सवाल क्या कहता है, मुकद्दर का मुतरादिफ क्या है, यानी आपकी पर्यायवाची पूछ रहा है, यानी सिनोनिम्स, सिमिलर वर्ड्स। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा नसीब, ऑप्शन थ्री। ठीक है, अगला सवाल है, शेर को मुकम्मल कीजिए। नाजुकी इसकी डैश क्या कहिए, इसमें से चार ऑप्शन में से एक भरेगा, के होठ की, के लब की, के कदम की, के बाल की। तो इसका जो सही हो जाएगा लब, ऑप्शन टू। नाजुकी इसकी लब की क्या कहिए, होठ गुलाब की पंखुड़ी सी है, ये शेर है। ठीक है, इस तरह से ये आपका सॉल्व हो गया है नज़्म की, मतलब कुछ क्वेश्चन नज़्म से दिया गया था और कुछ क्वेश्चन अलग से दिया गया था। आप बिना नज़्म पढ़े ही है मतलब इसका जवाब दे सकते हैं, आपको तो पता ही होगा। अब चलते हैं आगे बात करते हैं। यहाँ पर दिया गया है, नीचे दिया गया इबारत, इबारत को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस, यानी इसमें आपको छः छः सवाल आपको सॉल्व करने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम चल के देख देखिए इसको सॉल्व करने का तरीका हम बता देते हैं पैसेज को। पैसेज जब भी आप पढ़ें तो तीन चार चीज़ आपको क्या करनी है, जहन में रखने के बाद कहीं पर आपको सन मिलता है, क्या करते हैं उसको आपको अंडरलाइन करना है, कोई जगह का नाम हो उसको अंडरलाइन करना है, किसी इंसान का नाम हो उसको अंडरलाइन करना है, किसी की खसूसियात बताई जा रही है, अच्छाई बुराई जो कुछ भी है, किसी की मिसाल या कुछ और, ठीक है, उसको अंडरलाइन करना है। और कहीं भी जब क्वेश्चन मार्क आपको मिले तो क्वेश्चन मार्क मिले तो उसको आप अंडरलाइन करना है, मतलब पैसेज पढ़िए इस तरह से अंडरलाइन करते जाइए तो ये आपका काम आएगा। तो चलिए सबसे पहले हम दो दो तरीके होते हैं इसको सॉल्व करने का, या पहले आप पैसेज पढ़ लें या फिर आप पहले क्वेश्चन पढ़ लें। तो चलिए हम पहले आपके लिए क्या करते हैं, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, या फिर हम्म, चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ये देखिए क्वेश्चन है, तहरीर किसने ईजाद की। ये क्वेश्चन ये हो गया आपका, तहरीर किसने ईजाद की। दूसरा क्वेश्चन है वो कब पैदा हुए, देखिए सन की बात हो रही है, वो कब पैदा हुए, ठीक है। फिर है नुकीला औजार लग जाने से क्या जाता रहा या जाती रही, ठीक है। नुकीला औजार यानी किसी की खसूसियात बता दिया ना, ये औजार की खसूसियात है, ये धारदार औजार की। फिर तहरीर को कितने साल की मेहनत से मेहनत लगाने के बाद ईजाद किया गया, एक सवाल ये हो गया। अच्छा सवाल है, मास्टर साहब क्या आपको डैश आती है, यानी इसमें दिया गया है कि लफ्ज़ों से सही लफ्ज़ चुनकर लिखें, यानी क्या आता है आपको इसमें, यानी ब्रेल तहरीर जो होती है। तो अब चलिए बात करते हैं, अब हम पढ़ते हैं पैसेज, ठीक है। देखो, जाहिदा ये तहरीर किसने ईजाद की? हाँ मास्टर साहब, इसकी ईजाद करने वाले लुई ब्रेल थे। ये देखिए लुई ब्रेल, आप किसी का नाम आया, आपने यहाँ पे क्या कर दिया, डैश लगा दिया। हमने बताया ना किसी का नाम आएगा तो वहाँ पे वो अंडरलाइन करना है, किसी जगह का नाम आए तो अंडरलाइन करना है, सन है तो अंडरलाइन करना है, किसी की खुसूसियात है तो अंडरलाइन करना है। तो इसी तरीके से आप अंडरलाइन करेंगे, फिर जब आप क्वेश्चन का जवाब देंगे तो आपको उसमें से मिल जाएगा आंसर। फिर आगे चलते हैं, एक सवाल का जवाब आपका हो गया कि तहरीर की ईजाद किस-, किसने की थी, जवाब हो जाएगा लुई ब्रेल। फिर वो पेरिस के नज़दीक कोबरे नाम के कस्बे में जनवरी 1809 में पैदा हुए थे। ये देखिए सन दिया 1809, तो उसमें दिया गया था ना वो कब पैदा हुए, तो उसका जवाब हो जाएगा 1809। फिर 2 साल की उम्र में एक नुकीला औजार लग जाने से उनकी आंखों की रोशनी जाती रही। उसमें एक सवाल था कि नुकीला औजार लगने से क्या जाती रही, तो जवाब हो जाएगा आंखों की रोशनी जाती रही। ओके, अब क्या है, मगर लुई ने हार नहीं मानी और किसी न किसी तरह तालीम हासिल करने में लगे रहे। अपनी 20 साल की मेहनत और लगन से इन्होंने इस तहरीर को ईजाद किया। ठीक है, उसमें क्या पूछा था, कितने साल की मेहनत से उन्होंने ईजाद किया था ना, तो 20 साल की मेहनत से, है ना। और फिर ब्रेल तहरीर कहा जाता है। बच्चों इस तहरीर को ईजाद करने, अ, करके लुई ने नाबीना लोगों को क्या किया है, नाबीना लोगों के लिए तालीम का रास्ता खोल दिया और उनकी तारीख ज़िंदगी में रोशनी बिखेर दी। असलम, मास्टर साहब क्या आपको ब्रेल तहरीर आती है? आप महमूद को कैसे पढ़ाएंगे? आप उसके होमवर्क की जांच किस तरह करेंगे और फिर इम्तिहानात की कॉपी कैसे जांची जाएगी? ठीक है, ये आपने पढ़ लिया सारी चीज़ें। अब देखिए तहरीर की ईजाद किसने की, अभी आपने पढ़ा उसमें, तो किसने की है, ये आ गया लुई ब्रेल। ठीक, अगला सवाल क्या है, वो कब पैदा हुए, 1809 में पैदा हुए है ना, आपने टिक लगाई अंडरलाइन उधर किया 1809 में। फिर देखिए नुकीला औजार लग जाने से क्या जाता रहा, उनकी आंखों की रोशनी जाती रही। हम्म, ऑप्शन 4 आपको सही हो गया। फिर अगला सवाल देखिए क्या है, तहरीर को कितने साल मेहनत लगन के बाद ईजाद किया गया? तो उसमें आपने देखा है बीस साल, तो आपका ये ऑप्शन टू सही हो गया। फिर उसके बाद मास्टर साहब क्या आपको आती है? तो इसमें आपको क्या आती है, यानी लुई ब्रेल जबान की बात हो रही है, यानी ब्रेल तहरीर, ठीक, ये हो गया। फिर तहरीर का जीत क्या है, ये अलग से दिया गया, सिनोन ये एंटोनिम से पूछ रहा है, यानी विलोम शब्द, ठीक है, यानी मुतज़ाद पूछ रहा है, यहाँ पर जीत पूछ रहा है। तो तहरीर का मतलब होता है लिखावट और यहाँ से तकरीर हो जाएगा, ठीक है, इसका सही जवाब होगा। कहने का मतलब आप इस तरीके से इबारत को solve कर सकते हैं। आप पहले क्वेश्चन को पढ़ लें तो कुछ चीज़ें आपको जहन नसीब होगी, उसके बाद जब पैसेज पढ़ेंगे तो पैसेज पढ़ने के बाद आपको तीन चार चीज़ों को ध्यान रखना है, उसको अंडरलाइन कर लेना ताकि आपको जब solve करें क्वेश्चन आंसर आपको आराम से मिल जाए। I think आपको बात क्लियर हो गई होगी। आपको video pasand aaye तो लाइक करें, इसे अपने दोस्तों में शेयर करें और जिन्होंने अभी तक चैनल subscribe नहीं किया है चैनल subscribe कर लें, ठीक है। और अब इसके video फिर हम लेकर आएंगे, ये तो कंप्लीट हो गई, फिर हम urdupedagogy की वीडियो लेकर आएंगे। उम्मीद करते हैं आपको। और एक बात यह आपसे कहना चाहेंगे कि इसके पहले की वीडियो जो हमने अपलोड की है, अगर आपको देखना है तो video के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से आप देख सकते हैं। urdupedagogy की वीडियो अपलोड कर दी गई है, ठीक है। ये सीरीज़ अभी चलेगी ताकि जो आपका imtihan आने वाला है उसमें आपके अच्छे अंक आ सकें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।